दोस्तो नीम्बु पानी एक ऐसा ड्रिंक है जिसका popularity दिन प्रती दिन बढ़ते ही जाड़े है नीम्बु पानी का popularity का अंदजा आप इस बात पर लगा सकते हैं कि नीम्बु पानी को अब जादातर रेस्टूरेंट में भी सार्व किया जाड़ा है दोस्तो इस वीडियो को देखने के बाद आप चाय कॉपी की जगा निम्बू पानी पीना शुरू कर देंगे तो दोस्तो चलिए जानते इस वीडियो में हम क्या क्या जानने वाले है नमबर वान निम्बू पानी क्यों पीना चाहिए नमबर टू निम्बू पानी पीने का सही तरीका क्या है नमबर थ्री निम्बू पानी कब पीना चाहिए नमबर फोर एक दिन में निम्बू पानी कितनी बार पीना चाहिए नमबर फाइब क्या रोजाना निम्बू पानी पीना हानिकारक है क्या होता है रोजाना नीमू पानी पीने से दोस्तों इन सवी सवालों का जवाब हम इस वीडियो में जानने वाले है तो इस वीडियो को सुरू से लेकर आखिर तक देखते रहे हैं बहुत ही इंपोर्टेंट चीज़े आपको जानने को मिलेगा तो पहले हम जानते हैं नीमू पानी क्यों पीना चाहिए नीमू में वीटामिन C की मात्रा अधिक होता है जो इम्मूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है ये ड्रिंक आपको सर्दी जुकम फ्लू आधी समस्याओं से राहाद दिलाता है इसके लिए आप रोजाना नीमू पानी पी सकते हैं वीटामिन C की कमी से हमारे मसूरों से खून आने जैसे समस्याओं हो सकता है इसके लिए आप नियमी तोड़ पर नीमू पानी का सेवन कर सकते है नीमू में वीटामिन C की अधिक मात्रा होता है निमू में होता है अच्छे मात्रा में potecium जो आपके blood pressure level को कम करने में मदद करता है जिससे आपके heart healthy रहता है एक studies में ये बात पता चला है कि निमू में पाये जाने वाला centric acid kidney stone को सरी से बाहा निकालने में मदद करता है जो लोग अपने बढ़ते वजन से पड़ेसान है उसे सुबह खाली पेट एक गिलाज गुनगुना निम्बू पानी जरूर पीना चाहिए एनिमिया यानी खून की कमी होना सरीर में आइडन की कमी के कारण होता है निम्बू में अच्छे मातरा में विटामिन C और सिट्रिक एसिट पाय जाते है जो खाने से आइडन एब्जरॉप्सन में मदद करता है इसलिए खाने के साथ नीमू मिला कर खाने से या फिर खाना खाने के 30 मिनट बाद नीमू पानी पीने से जो कुछ भी हम खाते हैं उसमें से आइड़न एब्जॉप्शन आसान इसे होता है जिससे हमें खून की कमी नहीं होता है नीमू पानी एक 37 सले detox agent है मतलब अगर आप रोज सुबे नीमू पानी पीते हैं तो आपके सरीर से सभी तरह के toxins बाहर निकल जाते हैं नीमू को blood purifier के रूप में भी जाने जाते हैं नीमू पानी आपके liver को healthy रखने में मदद करता है नीमू पानी पीने से आपके liver में जमें liver हमारे सरीर के लिए जरूरी enzymes के उत्पदन को बढ़ाते हैं जिससे हमारे सरीर को कई तरह से फाइदा करता है जैसे कि आप जानते हैं नीमू पानी हमारे सरीर से toxins को बाहर निकालने में मदद करता है इसलिए हमारे चेहरा बिलकुल साफ और खिला-खिला रहता है नीमू प आप देखेंगे कि आप बिल्कुल फ्रेस और तरो ताजा महसुस करेंगे निमू पानी कब और कितनी बार पीना चाहिए वैसे तो निमू पानी को आप कभी भी पी सकते हैं लेकिन सुबह खाली पेट या फिर खाना खाने के एक घंटा पहले अगर आप निमू पानी पीते है तो आपको इसके भड़पूर फाइदा मिलेंगे अब बात करते हैं आपको एक दिन में कितनी बार निमू पानी पीना चाहिए आपको एक दिन में एक या दो बार ही निमू पानी पीना चाहिए इससे जादा नहीं क्या रोजना निमू पानी पीना हानी का रख है रोजना ज्यादा नेमू पानी पीना हानी का रखे अगर आप रोज एक या दो गलास से ज्यादा नेमू पानी पीते हैं तो आपको नुक्सन हो सकता है क्या क्या नुक्सन हो सकता है ज्यादा नेमू पानी पीने से चलिए जानते है दातों का एनमिल नश्ट कर सकता है नेमू में होता यह एसीड दातों के साथ संपर्ग में आने से दातों के बाहरी हिस्सों को नुक्सन पहुचाते हैं जिससे दातों में सेंसिटिविटी और क्याविटी हो सकता है जादा निम्बू पानी पिने से एसीडिटी सीने में जलन जैसे सिकायत होता है और बहुत अधिक निम्बू पानी पिने से पेट में अलसर भी हो सकता है निम्बू पानी का जरूरत से जादा सेवन सीर दर्द की वज़ा बनता है अगर आपके सिर में पहले से दर्द है तब आपको निम्बू पानी पिने से परहेज करना चाहिए जिन लोगों को ज़रोज से ज़्यादा निम्बू पानी पिने की आदत होते है उन्हें ज़रते बालों की दिक्कत भी हो सकता है अत्यदिक निम्बू बालों को कमजोर करता है जिससे बालों का जर्णा शुरू हो सकता है ज्यादा निम्बू पानी पीने से हड्डिया कमजोर हो जाती है निम्बू में एसिट पाए जाते है इसका हड्डियों पर बुरा असर पड़ता है तो दोस्तो निम्बू पानी हमारे सहत के लिए तो अच्छा होता ही है लेकिन हमें निम्बू पानी को लिमिट में ही पीना चाहिए जिसAmerica सिर्फ इसके फाइदाई हो नुक्सर ना हो तो दोस्तो उम्मिद करता हूँ कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए है अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को प्लीस एक लाइक जरूर करें और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ भी secure कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube चैनल को सब्सकारब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी ओन कर लीजिए तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब ते के लिए टेक केर बावाए